Hello friends, I am Imran sir and welcome back to our youtube channel SCA family. Guys, last lecture में हमने single entry system इस चैप्टर की शुरुआत की थी। आज का हमारा लेक्चर नंबर 3 है और इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं problem नंबर 3। सो स्टार्ट करते हैं। Aditya keeps his books on single entry system and the information is disclose. नीचे हमें इंफॉर्मेशन दी है जिसमें बैलेंस शीट के पॉइंट होते हैं एसेट और लायबिलिटीज, जिसे हमें स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में पोस्ट करना होता है, right. So one by one हम क्या करते हैं, पोस्टिंग स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट है कैश एट बैंक, इसे हमें लिखना है एसेट में कैश एट बैंक। ओपनिंग का बैलेंस हमें दिया है 36,000 और क्लोजिंग का है 45,000। नेक्स्ट पॉइंट है स्टॉक, एसेट में आ जाएगा स्टॉक। स्टॉक की वैल्यू हमें दी है 30,000 एंड 35,000। नेक्स्ट पॉइंट है debtors 15,000, debtors 15,000 and 22,000। Furniture हमें दिया है, फर्नीचर भी एसेट में लिखना है, फर्नीचर 9,500 एंड 9,500। आगे इसमें दिया है क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स आने वाला है लायबिलिटी साइड में, creditors 27,850 and 35,400। Second last point है bills payable. Bills payable opening में बैलेंस नहीं है, क्लोजिंग में है 10,000। और लास्ट पॉइंट है इन्वेस्टमेंट, जिसे हमें एसेट में लिखना है इन्वेस्टमेंट, ओपनिंग में बैलेंस नहीं है और क्लोजिंग में है 20,000। सो, इस तरह से ट्रांसफ़र करना है। अब क्या करना है गाइस, क्लोज कर लेना है। सो फर्स्ट हम ओपनिंग एसेट साइड क्लोज कर लेते हैं। ओके, ओपनिंग एसेट साइड में फर्स्ट पॉइंट है 36,000 plus 30,000 plus 15,000 plus 9,500, 90,500 minus कर लेना है liability side 27,850। So remaining balance मिलेगा 62,650। इस तरह से हमें ओपनिंग क्लोज करना है और अब क्लोजिंग क्लोज कर लेते हैं। 45 plus 35 plus 22 plus 9,500 plus 20, 1,31,500, उसमें से माइनस कर लेना है One lakh thirty one thousand five hundred में से माइनस करना है थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड और ten thousand, so eighty six thousand one hundred balance मिलेगा, एटी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड। इसे हमें नाम देना है capital balancing figure. Okay, so guys अब क्या करना है, ओपनिंग और क्लोजिंग कैपिटल हमें ट्रांसफर करना है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में, राइट। सो फर्स्ट यहाँ पर हमें लिखना है closing capital, closing capital, closing capital हमें यहाँ पर मिल गया कितना, एटी सिक्स थाउजेंड वन हंड्रेड। अब क्या करना है, ऐड करना है फर्स्ट ड्रॉविंग। अगर आपके पास ड्रॉविंग्स होगा तो हम इसे ऐड कर लेंगे। इस क्वेश्चन में ड्रॉविंग्स की एडजस्टमेंट बहुत इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट है, अगर आपको समझ में आई तो बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ओके सो गाइज ड्रॉविंग के एडजस्टमेंट नंबर फर्स्ट है, आपको केयरफुली रीड करना है, मैं आपके लिए रीड करता हूँ, समझ कर लेना। Aditya transfer rupees one hundred fifty each month during first half year. One fifty rupees first half मतलब सिक्स मंथ के लिए ट्रांसफर किए। उसके बाद and rupees two hundred each month for remaining period, uh, from his business to his private banking account by way of drawings and took away rupees three hundred worth of goods for personal use. बहुत ज़्यादा बड़ी एडजस्टमेंट है, आपको <laughs> बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हुआ होगा, हम उसे फिर से एक बार रीड करते हैं। ओके, इसमें क्या कहा है कि एक सौ पचास रुपये पहले छः महीने के लिए ट्रांसफ़र किए उसके पर्सनल अकाउंट में, उसके बाद जो रिमेनिंग सिक्स मंथ है उसमें टू हंड्रेड ईच मंथ, मतलब दो सौ रुपये हर एक मंथ में उन्हें ट्रांसफ़र किया बाकी के छः मंथ के लिए। छः महीने एक सौ पचास और बचे हुए छः मंथ में दो सौ रुपये ऐसे ट्रांसफ़र किए। ओके, और उसमें आगे बताया है कि तीन सौ रुपये के गुड्स भी पर्सनल यूज़ के लिए लिए। अब क्या करते हैं, पहले समझ लेते हैं एक सौ पचास फर्स्ट हाफ ईयर के लिए और उसके बाद दो सौ रुपये सेकेंड हाफ ईयर के लिए, राइट। कैलकुलेशन कर लेते हैं। सो यहाँ पर मिलेगा नाइन हंड्रेड, राइट, और यहाँ पर मिलेगा, अ, वन थाउजेंड टू हंड्रेड। ये हो गया उसका ड्रॉविंग। प्लस इसमें हमें क्या करना है, गुड्स, गुड्स भी जो पर्सनल यूज़ के लिए लिया था उसे हम ऐड कर लेते हैं थ्री हंड्रेड। सो टोटल ड्रॉविंग अब हमें मिल जाएगा। टोटल ड्रॉविंग कितना रहेगा, two thousand four hundred, right. Adjustment simple है, लेकिन पढ़ते समय आपको केयरफुली पढ़ना है, राइट। इसे फर्स्ट इरेज कर लेता हूँ।
यस, हम सिस्टमेटिक वे में यहाँ पर लिखते हैं first half year, right. First half year में कितना, आ, यहाँ पर लिखते हैं 150 मल्टीप्लाई 6 मंथ, सो, आ, 900 यहाँ पर मिलने वाला है। Then second half year, second half में क्या हुआ, 200 ट्रांसफ़र किए 6 मंथ के लिए, सो 1200 लिखना है, राइट। और लास्ट में गुड्स भी लिए हैं, कितने के गुड्स लिए हैं, 300 के। सो टोटल ड्रॉविंग हमें मिलने वाला है 2400। एक बार चेक कर लेते हैं फिर से। यस, ड्रॉविंग कितना रहेगा, 2400, राइट। अब इसे ऐड कर लेना है। ओके, 86,100 में 2400 ऐड करना है, सो 88,500 बैलेंस मिलेगा। अब क्या करना है, हमें यहाँ से लेस करना है एडिशनल कैपिटल। एडिशनल कैपिटल आपको एडजस्टमेंट में दिया होता है एडिशनल कैपिटल, बस आपको समझना चाहिए। अब एडिशनल कैपिटल के एडजस्टमेंट है गाइस सेकेंड नंबर की। Aditya sold his household furniture for rupees 5000। घर का जो फर्नीचर है उसे बेच दिया और 5000 मिला है। उसका क्या किया, जो 5000 मिला है उसे, आ, proceed were utilise for business, जो 5000 मिला था उसे बिजनेस के लिए यूज़ किया है, इसलिए हमें उसे कहना है एडिशनल कैपिटल। और एडिशनल कैपिटल हम लेस करते हैं, राइट। अब कितना बैलेंस बचेगा, 83,500। लास्ट में हमें माइनस करना है ओपनिंग कैपिटल, ये भी हमें क्वेश्चन में मिला है, हमने यहाँ पर फाइंड किया था 62,650, माइनस कर लेते हैं 62,650, राइट। और अब जो बैलेंस मिलेगा उसे हमें प्रॉफिट कहना है 62,650, यस। सो 20,850 इतना बैलेंस मिलने वाला है। जो पॉजिटिव बैलेंस रहेगा वो रहेगा 20,850, उसे यहाँ पर लिख लेते हैं। ओके, इसे हमें नाम देना है प्रॉफिट बिफोर एडजस्टमेंट। ओके, हाँ, अब हमें क्या करना है, एक हेडिंग यहाँ पर लेना है ऐड फर्स्ट, ऐड अगर कोई क्वेश्चन में हमें इनकम्स और गेन्स अगर मिलते हैं तो हमें उसे यहाँ पर ऐड करना है, और अगर कोई एक्सपेंसेस रहेगा तो हमें उसे माइनस करना है, एक्सपेंसेस और लॉसेस। अब क्या करते हैं, जो रिमेनिंग क्वेश्चन एक बार चेक कर लेते हैं उसमें क्या-क्या बचा है। सो रिमेनिंग क्वेश्चन में लास्ट एडजस्टमेंट है डेप्रिसिएशन की, और उसमें ही आरडीडी की भी एडजस्टमेंट दी है। सो डेप्रिसिएशन और आरडीडी आ जाता है एक्सपेंसेस में, इनकम में कोई भी पॉइंट नहीं आने वाला, इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ नहीं लिखा है। ओके, हाँ, सो फर्स्ट इसमें क्या है, हम पहले एडजस्टमेंट को रीड कर लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। Furniture is to be depreciated by 10%, right, and reserve for doubtful debt is to be maintain at 5% on debtors, right. So guys first क्या करते हैं, फर्नीचर का डेप्रिसिएशन यहाँ पर लिख लेते हैं, depreciation on furniture. Furniture point check कर लो, 9500 पर हमें 10% डेप्रिसिएशन लेना है, कितना आएगा 950, राइट। और second reserve for doubtful debt means RDD, RDD हमें कैलकुलेट करना है डेटर्स पर, 22,000 पर हमें कैलकुलेट करना है, 22,000 मल्टीप्लाई परसेंटेज है 5, सो 1100 हमें क्या मिलने वाला है आरडीडी। ओके, 1100 ये रहेगा आरडीडी, ठीक है, उसे यहाँ पर लिख लेते हैं 1100। अब क्वेश्चन में कुछ बचा नहीं है, सो क्या करना है, फर्स्ट इसकी टोटल कर लेना है 2050, राइट, और हमें माइनस कर लेना है। माइनस करने के बाद जो आंसर मिलेगा, इसमें से माइनस करने के बाद जो बचेगा वो रहेगा आपका net profit, because positive balance आने वाला है, right, net profit. Okay, 20,850 minus 2050, so 18,800 मिलेगा हमें नेट प्रॉफिट, और ये रहेगा answer. Okay, hope so guys आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा। कुछ भी अगर डाउट हो तो कमेंट कर देना। ओके, आज के लिए इतना ही। Have a good day, thank you.